चलो आज बनाते हैं tandoori chaap झटपट। बहुत जल्दी बनने वाली ये tandoori chaap बच्चों को इतना अच्छा लगता है और आप भी खाओगे तो एक बार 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 बनाओगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं इसको बनाना। इसके लिए हमने क्या लिया, सबसे पहले चलिए देखते हैं। देखिए ये मैंने चाप काट ली है, इसको छोटे छोटे पीसेस में मैंने इसको चाप काट ली है। इसके लिए सामान क्या क्या चाहिए? प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर, बस। अब सबसे पहले हमने क्या किया, गरम कर लिया तेल। अब चाप को हमने फ्राई कर लेना है। इसमें थोड़ा सा नमक मिला लिया था हमने, तो इस तरीके से फ्राई कर लेना है। अब ये फ्राई हो गए, अब इसको मैं निकाल लूँगी। ये बहुत जल्दी झटपट बनने वाली tandoori chaap है। सबसे पहले मैंने डाला है लहसुन का पेस्ट और अदरक का पेस्ट। इसको और थोड़ा सा बटर डाल देंगे एक चम्मच और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। जब तक इसकी खुशबू ना आए तब तक इसको फ्राई करना है। तो ये tandoori chaap इतना बढ़िया लगता है गाइस, क्या बताऊँ मैं आपको। आप इस तरीके से एक बार बनाइए और बहुत जल्दी बन जाती है, बाज़ार जैसी एकदम लगती है। सबसे पहले आप ये प्याज डाल देंगे। प्याज को इसी तरीके से काटना है, टमाटर भी उसी तरीके से काटना, उसमें बीज नहीं रहनी चाहिए। तो हमने डाल दिया शिमला मिर्च, थोड़ी देर इसको चलाएंगे। अब इसमें डाल देंगे टमाटर, बीज निकाल के रखा हुआ है मैंने। इसको भी थोड़ी देर हम भून देंगे लेंगे। अब हम डाल देंगे tandoori paste. ये मैंने रेडीमेड मार्केट से लेके आई थी tandoori का पेस्ट। तो इसको डाल देंगे हम एक कटोरी। अब डाल देंगे इसमें हम पानी। आप इसमें दूध भी डाल सकते हो, पर बट मैंने पानी डाला। अब डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा थोड़ा सा डाल देंगे ओरेगानो और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और डाल देंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। अब इसको अच्छे से पकाएंगे थोड़ी देर, इसके गाढ़ी होने तक इसको इसी तरीके से चलाएंगे। अब डाल देंगे हम फ्राई किया हुआ चाप। देखिए कितने जल्दी बन गए ये, दस मिनट भी नहीं लगा ये बनने में। तो गाइस देखो कितना अच्छा लग रहा है देखने में। इसके साथ आप पराठा बना लो, बच्चों के लिए फ्राई राइस बना लो, बहुत ही अच्छी लगती है। ऊपर से दो हरी मिर्च काट कर डाल दो। तो देखिए गाइस कैसा लगे बताना ज़रूर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस और शेयर भी कर देना। तो मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो में। Bye bye, thank you.